हेलो फ्रेंड्स तो चलते हैं आगे की तरफ। पिछली क्लास में हमने कुछ क्वेश्चंस किए थे, उस क्वेश्चंस पे थोड़ा सा और बात करेंगे और आज थोड़ा नया फॉर्मूले पे चलेंगे। आ, मैंने पिछली क्लास में SSSC CGL के जो पिछले दोनों फॉर्मूले पे मैंने सारे क्वेश्चंस कराए थे वो सारे सब मैंने करा दिया। अब कुछ नया करेंगे और नया करने से पहले कुछ एक और टाइप जो छूट गया था वो मैं आज उसको कराऊंगा। तो एक बार जोड़ लेते हैं पिछली क्लास से कि पिछली क्लास में हमने क्या कराया था। और अभी तक आप लोग लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किए हैं तो कर लें। ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसे कुछ क्वेश्चंस कराया था मैंने लास्ट क्लास में। क्या है क्वेश्चन, क्या पूछ रहा है? कह रहा है कि x square plus one upon x square equals to two two three दिया हुआ है और फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है root x minus one upon root x. तो ये क्या है फ्रेंड्स, ये है बैक गियर। बैक गियर में क्या होता है, बैक गियर में होता है कि ये चीज़ें यहाँ से ध्यान देनी पड़ती हैं। मतलब क्या हुआ कि जैसे ये एक्स स्क्वायर है प्लस वन अपॉन, इसका एक बैक क्या होगा, तो ये स्क्वायर टर्म पीछे जाओ तो बैक क्या होगा, x plus one upon x, ठीक है, x plus one upon x. तो प्लस वाले बैक के लिए क्या करते थे, प्लस वाले बैक के लिए जो इसका, जो इसकी वैल्यू दी हुई है उसको ऐसे ही रख देंगे टू टू थ्री और इसमें दो को ऐड कर देंगे। क्या कर देंगे, दो को ऐड कर देंगे। तो ये क्या आ गया फ्रेंड्स, टू टू फाइव आ गया, इसकी वैल्यू आ गई फिफ्टीन। अब इससे बैक क्या होगा, बैक तो रूट एक्स का होगा, स्क्वायर टर्म बैक जाता है ना, तो रूट एक्स हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या माइनस का पूछ रखा, तो हम माइनस का निकालेंगे वन अपॉन रूट एक्स। इसको निकालने के लिए क्या, तो ये बैक निकालना है लेकिन प्लस से माइनस वाला निकालना, तो क्या करते थे, जो इसकी वैल्यू आए उसको ऐसे ही रख दो और यहाँ माइनस का निकालना है ना, तो इसमें क्या कर दो, माइनस का टू कर दो। तो आंसर क्या आ गया, रूट का थर्टीन, इसकी वैल्यू आ गई रूट का थर्टीन। तो ऐसे करेंगे सारे क्वेश्चंस। तो आइए चलते हैं और देखते हैं थोड़ा सा और एक टॉपिक छूट गया था वो उसको मैं कराऊंगा। आ जाता है कभी कभी पेपर में तो खैर प्रॉब्लम होगी, इससे अच्छा मैं करा दूँ, उसे क्लियर कर दूँ। तो फ्रेंड्स कुछ ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं, क्या होता है इसको ढंग से समझाएंगे बिल्कुल ही तरीके से कि x plus one upon x है, ठीक है, x plus one upon x है, इसकी कुछ वैल्यू दी हुई है, ठीक है, कुछ नहीं देता, यहाँ पे मैं क्रॉस कर दिया, क्या कर दिया, क्रॉस कर दिया, इसको इससे कर लेता हूँ, यहाँ क्रॉस कर दिया ऐसे। और क्या दिया हुआ है, और दिया हुआ है x to the power four plus one upon x square, ठीक है, इक्वल्स टू यहाँ कुछ दिया हुआ है, तो इसको भी ऐसे ही कुछ साइन ले लेते हैं, साइन से ज़्यादा समझ में आएगा आपको। ये प्लस का साइन ले लिया, ठीक है। और फाइंड क्या करने के लिए बोल रहा है फ्रेंड्स, फाइंड करने के लिए ये बोल रहा है कि फाइंड करिए, फाइंड करिए x square plus one upon x to the power four. इसको फाइंड करिए। तो इसको कैसे निकालेंगे? इसको निकालने के लिए क्या तरीका है फ्रेंड्स? इसको निकालने के लिए कोई वैसा मेथड नहीं है हमारे पास। कैसे निकलेगा ये? सबसे पहली चीज है कि क्या क्या कर सकते हैं हम, क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ x plus one upon x है, x to power four है, ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे ये चीज़ दिया हुआ है। तो इसको करने के लिए स्टार्टिंग करते हैं। स्टार्टिंग करने पे क्या होगा, सबसे पहली चीज़ कि यहाँ कुछ ले लेते हैं। मान लो यहाँ पे a पुट कर लिया, ठीक है, a पुट कर लिया। तो सबसे पहले हम दोनों को जोड़ देते हैं, किसको किसको, इसको और इसको जोड़ देते हैं, ठीक है। ऐड क्या कर देंगे, इसको और इसको ऐड कर देंगे। तो ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, ऐसे कुछ मिलेगा, x power four plus one upon x square add ये x square plus one upon x to the power four, ठीक है। और इसके साथ क्या मिलेगा फ्रेंड्स, इसके साथ मिलेगा, मतलब ये इधर इधर का जब ऐड हो गया तो इधर इधर का भी तो ऐड करेंगे। तो यहाँ ऐड करेंगे इसको, तो ये जो साइन है, साइन तो ऐसे ही रहेगा प्लस का, और प्लस इसमें ए हो जाएगा, मतलब इसके साइन में ए ऐड हो गया। अब क्या करेंगे, इसको सिंपल बना लो फ्रेंड्स, क्या कर देंगे, सिंपल बना लेंगे। यहाँ कुछ भी लेट कर सकते हैं, इसके लिए सोचना नहीं है फ्रेंड्स। ये कुछ यहाँ क्या कर दो, सिंपल बनाओ, मतलब स्क्वायर स्क्वायर वाले एक तरफ ले आओ, तो ऐसे बन गया x square plus one upon x square, और ये फोर वाले टर्म उधर ले जाओ, x plus x power four plus one upon x to the power four. क्या है इसकी वैल्यू, ऐसे है कुछ, तो हमें इतना पता है, क्या पता है हमें कि ये सिंपल टर्म है, स्क्वायर टर्म पूछ रहा है। इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसके लिए क्या करेंगे, प्लस वाला है पूछ रहा है, तो इसके लिए जो इसकी वैल्यू दी हुई है उसका स्क्वायर कर देंगे और माइनस का टू कर देंगे इसके लिए, बस माइनस का टू। और जो इसकी वैल्यू आती है ना, कुछ भी आ जाए, इसकी वैल्यू जो भी आए, मान लो माइनस का ऐसे कुछ आ जाता है, ठीक है, यहाँ नहीं लिखता मैं, यहाँ लिख देता हूँ। मान लो इसकी वैल्यू कैलकुलेट करने पे ऐसे कुछ, ऐसे कुछ माइनस का आ जाए, कैसे, ऐसे कुछ माइनस का आ जाए ऐसे, तो यहाँ क्या करेंगे, जो इसका यहाँ से इसको निकाल लिया ये इसका स्क्वायर टर्म है, इसका स्क्वायर टर्म निकल गया तो अब ये ये इसकी जो वैल्यू आएगी उसी का स्क्वायर टर्म ये ये है, इसका ऐसे इसी इसी की वैल्यू से तो निकलेगा। बिल्कुल ही इसके वैल्यू से हमें ये पता चलेगा कि इसको कैसे निकालें, क्योंकि इसको स्क्वायर टर्म करेंगे तो ये आएगा, तो इसका वैल्यू दिया हुआ, तो यहाँ क्या करेंगे, जो इसका वैल्यू आया है उसको स्क्वायर कर दो, ठीक है, और माइनस का टू कर दो, ठीक है, और ये जो साइन है उसको ऐसे ही रखो, प्लस का ए, ठीक है, ये वैल्यू गिवन होगी, ठीक है, ये गिवन होगा, ये भी गिवन होगा। तो अब फ्रेंड्स इसको इसको सॉल्व करके और इधर भेज दूंगा तो ए की वैल्यू नहीं मिल जाएगी, बिल्कुल ही मिल जाएगी। आइए क्वेश्चन से समझते हैं, बिल्कुल ही क्वेश्चन से क्लियर हो जाएगा डाउट। क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं, परेशान नहीं होना है, मैं समझाने के लिए बिल्कुल एक एक चीज़ समझा दूंगा आपको, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपसे ना हो। मैंने देखा कि एक एक टाइप छूट रहा है, थोड़ा सा उसको करा दूं। जैसे क्वेश्चन आ गया x plus one upon x, इसकी वैल्यू है फ्रेंड्स थ्री और फाइंड सॉरी ये x to the power four plus one upon x square equals to दिया है फोर्टी, ठीक है, इक्वल्स टू क्या दिया है फोर्टी, और फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है x square plus one upon x to the power four, इसको निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज, इसको इतने बड़े चीज को लेके तो नहीं चल सकते, इसको एक कुछ कुछ भी मान लेना, ठीक है, ए बी सी कुछ भी मान लेना। तो इसको मैंने मान लिया ए, ठीक है, इसको मान लिया हमने ए। अब आइए हम क्वेश्चन फटाफट सॉल्व करते हैं। क्या क्या करना है, सबसे पहली चीज ऐसे जो होंगे ना, इन दोनों को ऐड कर लो। क्या करना है, ऐड करना है। इन दोनों को ऐड करने पे क्या मिलेगा हमें, x to the power four plus one upon x square. क्या होता है एडिशन में, लेफ्ट का लेफ्ट से जुड़ता है, राइट का राइट से जुड़ता है। तो यहाँ इसको भी ऐड कर लेंगे, x square plus one upon x to the power four. और इधर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, इधर हो जाएगा, इधर फोर्टी है और इधर ए है, फोर्टी प्लस ए। आगे क्या काम करेंगे, आगे काम करेंगे कि जैसे स्क्वायर वाले टर्म है जो, उनको एक तरफ ले आओ, x square plus one upon x square एक तरफ ले गए और फोर वाले टर्म एक तरफ ले जाओ, मतलब x to the power four plus one upon x to the power four एक तरफ आ गया, ठीक है, सिस्टमेटिक तरीके से। और इधर क्या हो गया, फोर्टी प्लस ए। हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, हमें ए की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो आगे क्या करेंगे, आगे करेंगे कि यहाँ बेसिक टर्म दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ क्या है, स्क्वायर टर्म है, ठीक है। तो बेसिक टर्म दिया हुआ है, स्क्वायर टर्म निकालना है, क्या कर देंगे, इसके लिए थ्री का स्क्वायर और माइनस का टू, यही तो करेंगे। यहाँ बेसिक है, स्क्वायर टर्म पूछ रहा है और प्लस में पूछ रहा है, तो स्क्वायर और माइनस का टू।
इतना कर दिया तो इसकी वैल्यू क्या आ गई? जो भी है थ्री थ्री जा नाइन और माइनस टू सेवन आ गया, ठीक है? मन में ही कर लेना है, इधर लिखना फिखना कुछ नहीं है। हम इस, इसकी वैल्यू इसलिए निकाला है क्योंकि इसी का स्क्वायर टर्म इसमें अंदर है, ठीक है? इसका ही स्क्वायर टर्म है तो जो इसका वैल्यू आएगा ना, जो इसका वैल्यू आएगा, उसी से इसका अगला काम करना पड़ेगा, क्योंकि इसका स्क्वायर टर्म ही ये है। तो यहाँ क्या क्या हो जाएगा? यहाँ प्लस जो इसकी वैल्यू आए, उसका स्क्वायर और माइनस का टू, ठीक है? तो कर लेते हैं। यहाँ थोड़ा सा मैंने ऐसे बता दिया कि इसका वैल्यू कितना आया था, सेवन आया था, ठीक है? बताने के लिए बताया, करना नहीं है, तुरंत अपने दिमाग में ही आ जाएगा, ठीक है? तो आगे क्या करना है, इधर क्या हो गया, फोर्टी प्लस का ए, और इधर हो गया थ्री का square nine, nine minus two, ये सेवन हो गया, और ये सेवन सेवन forty nine minus two forty seven हो गया, और equals to forty plus A. इन दोनों को ऐड कर दो तो क्या आ जाएगा फ्रेंड्स, इन दोनों को ऐड कर दो, सेवन फिफ्टी फोर आएगा, ठीक है? Fifty four equals to forty plus A. जब ए की वैल्यू निकालेंगे क्या होगा, ए की वैल्यू निकालेंगे तो ये फोर्टी इधर चला जाएगा इसके इधर, तो फिफ्टी फोर माइनस का फोर्टी हो जाएगा। जब इधर प्लस में इधर आया तो माइनस में हो जाएगा, फिफ्टी माइनस फोर्टी, तो इसकी वैल्यू आ गई फोर्टीन, आंसर है फोर्टीन। तो इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो इसको बताने के लिए मैंने आपको बताया इसे कि कैसे करना है इसे। तो अब चलते हैं कुछ आगे देखते हैं। ये टाइप क्लियर हो गया, ऐसे ही करना है। तो ध्यान देना फ्रेंड्स, क्या करना है, सबसे पहले इन दोनों को ऐड कर देना है, परेशान नहीं होना, ये वैल्यू आराम से निकलेगी, इसकी वैल्यू आराम से निकलेगी, इसको कुछ लेट कर लेना, दोनों को ऐड कर देना, ये सेपरेट हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद इसका स्क्वायर जो आएगा उसका स्क्वायर माइनस टू ऐड करके ऐसे निकाल देंगे सिंपली। तो चलते हैं आगे, कुछ अलग कर लेते हैं। आज फॉर्मूला स्टार्ट करने वाला हूँ फ्रेंड्स, सेकंड जो फर्स्ट सेकंड हो गया और दोनों का एडिशन का फॉर्मूला है। मतलब क्या है कि जो दो फॉर्मूले थे ना हमारे पास, कौन कौन से फॉर्मूले थे हमारे पास, दो फॉर्मूले थे, कौन कौन से थे? एक तो फॉर्मूला था ए प्लस बी का होल स्क्वायर, क्या होता है, ए स्क्वायर होता है प्लस बी स्क्वायर होता है और प्लस टू ए बी होता है। एक फॉर्मूला ये होता है। दूसरा फॉर्मूला क्या होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है, इसको बोलते हैं A square plus B square और माइनस का टू ए बी। तो फ्रेंड्स अगर हम क्या करेंगे, इसको बोलते हैं थोड़ा सा एक नाम दे दिया सेम पावर से सेम पावर से सेम पावर आगे बत, आगे आ जाएगा क्या चीज़ है ये, ठीक है? सेम पावर से सेम पावर निकालने के लिए है। तो ये चीज़ है ए प्लस बी का whole square A square plus B square plus two A B ये दो फॉर्मूले हैं। अब इनसे हम, हमें कुछ मिलता है। क्या मिलता है फ्रेंड्स अगर मान लो इससे, इस वाले से, इस वाले से इसको सब्ट्रैक्ट कर दूँ। मान लो फ़र्स्ट है और सेकंड है। सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट कर दिया सेकेंड फ्रॉम फ़र्स्ट ठीक है? फ्रॉम फ़र्स्ट पहले से सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब क्या करेंगे? सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा? सब्ट्रैक्ट करेंगे तो देखते हैं क्या मिलता है। तो लेफ़्ट लेफ़्ट का सब्ट्रैक्शन एक साइड ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस हो जाएगा ए ऐसे माइनस बी का होल स्क्वायर ये इधर का सब्ट्रैक्शन और इधर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स इधर हो जाएगा A square plus B square plus two A B minus और ब्रैकेट ले लेंगे इसको इधर, ठीक है? इस वाले को इधर ब्रैकेट में ले लेंगे, देखते हैं क्या होता है। क्या होगा? इधर वाला क्या हो जाएगा? A square plus B square minus का टू ए बी ये हो गया। माइनस का क्या हो गया? टू ए बी अब क्या करेंगे? इसको ऐसे ही रखो, ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर। जब ये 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 तो ऐसे ही रहेगा, B square plus two A B, ये जब माइनस अंदर जाएगा ना तो ये माइनस हो जाएगा, प्लस वाला माइनस हो जाएगा, माइनस वाला प्लस हो जाएगा, तो ये माइनस हो गया, ठीक है, ए स्क्वायर ये भी माइनस हो जाएगा, बी स्क्वायर, और ये कितने हो जाएगा, प्लस में, तो टू ए बी हो गया, ठीक है, प्लस का टू ए बी, माइनस जब अंदर जाएगा तो इनसे भी मिलेगा, इनसे भी, इनसे सबसे मिलेगा, सबको सिंपल कर देगा। तो अब देखो किस कैंसिल आउट हो जाएगा, ए से ए गया, बी से बी गया, आया क्या, ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर क्या आ गया, टू और two four, four A B आ गया, ठीक है, क्या आ गया, फोर ए बी आ गया। अब क्या करेंगे, जैसे मान लो हमें क्या निकालना हो, ए प्लस बी निकालना है, ठीक है, ए प्लस बी निकालना है, कुछ भी ए प्लस बी निकालना है, तो इस ये क्या हो जाएगा, इधर रूट लग जाएगा फोर ए बी, क्योंकि स्क्वायर तो हट जाएगा ना इधर से, स्क्वायर सिंपल पहले बताता हूँ ऐसे, ठीक है, स्क्वायर हो गया, स्क्वायर है, अब ये इधर माइनस इधर प्लस हो जाएगा, फोर ए बी प्लस का ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, और इधर से स्क्वायर जब हटाएँगे तो क्या लग जाएगा, इधर रूट लग जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये काम इसके साथ हुआ, और ए माइनस बी निकालना होगा तो क्या होगा, ए माइनस बी निकालना होगा तो क्या होगा, माइनस वाले में माइनस हो जाएगा, कुछ नहीं, रूट लग जाएगा फोर ए बी, और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस क्या है, सॉरी ये इधर से इसका थोड़ा सा देख लेते हैं क्या है इधर, ए माइनस बी, ये फोर ए बी पहले, ठीक है, ये तो माइनस का इधर ले आओ प्लस हो जाएगा इधर, तो ये क्या आ जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस का फोर ए बी। तो ये चीज़ है, दो चीज़ आ गया। तो हम सेम पावर से सेम पावर क्यों बोल रहे हैं, सेम पावर से सेम पावर क्यों बोल रहे हैं, वैल्यू दी होगी, वैल्यू दी होगी और क्वेश्चंस निकालने होंगे। तो ये दो फॉर्मूले याद कर लो फ्रेंड्स, ये दो फॉर्मूले हमें याद कर लो। क्या करना होगा, ए प्लस बी निकालना हो क्या है, फोर ए बी, ठीक है, four A B plus A minus B का होल स्क्वायर, अगर प्लस वाला टर्म निकालना हो, ऐसे कुछ दिया हो तो, ठीक है। इसके लिए क्या कर देंगे, ए प्लस बी माइनस वाला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस का फोर ए बी। आइए देखते हैं कुछ क्वेश्चन से कंफर्म होगा कि कैसे करेंगे इसे। कुछ क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन से काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। तो अभी तक तो मैं फॉर्मूला बता रहा था, क्वेश्चन देख लेते हैं। कुछ क्वेश्चंस है जैसे ये है x minus one upon x, ठीक है, x minus one upon x, इसकी कुछ वैल्यू दी हुई है फ्रेंड्स थ्री, और फाइंड क्या करना है, find simple x plus one upon x. कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स? अभी हमने क्या पढ़ा, अभी हमने दो चीज़ पढ़ लिया। क्या पढ़ लिया, ए प्लस बी अगर निकालना हो, ठीक है, तो रूट कर देंगे फोर ए बी और प्लस ए माइनस बी का होल स्क्वायर। अगर ए माइनस बी निकालना हो तो रूट कर देंगे, ठीक है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस का फोर ए बी। फ्रेंड्स ए की जगह पे एक्स है और बी की जगह पे वन अपॉन एक्स है, वही चीज तो है यहाँ पे। अगर मान लो यहाँ से इसको देखो, इस फॉर्मूले को देखो, ठीक है, इस फॉर्मूले के x plus one, one upon x करो तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक्स, मैं ए, ए की जगह पे एक्स रख रहा हूँ, बी की जगह पे वन अपॉन एक्स रख रहा हूँ, ठीक है, पुट ए, ए, मतलब ऐसे दिखाने के लिए आपको, ये एक्स हो गया, इसकी जगह पे क्या हो जाएगा, four a b, four into x into one upon x, b की जगह पे वन अपॉन एक्स रख दिया, और इधर क्या हो जाएगा, plus x minus one upon x का होल स्क्वायर। यही चीज़ है, बिल्कुल है, यही चीज़ है। तो इसको इधर लिखो चाहे इधर लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। खैर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम, ऐसे ए माइनस बी का होल स्क्वायर और प्लस का फोर ए बी लिख सकते हैं। तो क्या कहते हैं कि प्लस वाले में प्लस होगा फोर ए बी, ठीक है, और माइनस वाले में क्या हो जाएगा, माइनस फोर ए बी। तो ऐसी चीजें हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये तो कैंसिल आउट हो गया, ये क्या आ जाएगा, four plus x minus one upon x का होल स्क्वायर, ऐसे कुछ। तो आइए इसको सॉल्व कर लेते हैं डायरेक्ट ही। तो ये तो बताया था आपको, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ दिया हुआ है हमें सारी चीज़ें, हमें सारी चीज़ें पता है कि कैसे क्या होगा। इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, जो इसकी वैल्यू है, ठीक है, जो माइनस वाले की वैल्यू है, प्लस वाला निकालना है, किस क्या, क्या निकालना है, x plus one upon x निकालना है। जो इसकी वैल्यू है उसका स्क्वायर और प्लस, ठीक है, प्लस वाला फोर ए बी, तो ए बी की जगह पे क्या है, x x into one upon x, तो इसलिए लिख दो x into one upon x, तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। थ्री का स्क्वायर प्लस फोर मतलब नाइन प्लस फोर, ये हो जाएगा रूट का थर्टीन। तो ध्यान रहे फ्रेंड्स, हमने क्या किया था, हमने ये चीज किया था कि पिछली, पिछले से जो करते आ रहे हैं, पिछले हमने क्या किया था, यह बेसिक दिया होता था, स्क्वायर निकालते थे, ठीक है, आ, फिर उसका बैक निकालते थे, लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ सेम सेम है, ठीक है, इसका पावर भी जितना वन है और इसका पावर भी वन, मतलब दोनों सेम सेम चीजें हैं, लेकिन क्या है ये माइनस में ये प्लस में है। तो सारी चीजें हमें पता होंगी और हम निकाल देंगे सबकी वैल्यू। क्या है, क्या करना है, अगर प्लस वाला निकालना है तो जो माइनस वाला दिया रहेगा उसका स्क्वायर कर देंगे और प्लस का फोर ए बी करेंगे। अगर माइनस वाला निकालना है तो यहाँ प्लस दिया होगा, ऑफकोर्स सी बात है, माइनस माइनस वाला निकालना यहाँ प्लस दिया रहेगा, ठीक है, तो प्लस वाले का स्क्वायर कर देंगे और माइनस फोर ए बी कर देंगे, ठीक है। तो आइए एक दो और क्वेश्चन करते हैं, एक दो और क्वेश्चन से क्लियर हो जाएगा कैसे करना है। यहाँ जैसे दिया है x minus one upon x equals to five और फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है x plus one upon x. कैसे निकालेंगे इसको, इसको निकालने के लिए कुछ नहीं करना, यहाँ पे हमें जो वैल्यू दी हुई है उसको देख लो friends, x minus one upon x है, यहाँ क्या वैल्यू दिया है, फाइव दिया है। निकालना क्या है, सिंपल निकालना है, तो कुछ नहीं करना, रूट लगा देना है, पहला तो रूट लगा देना, सेम पावर से सेम पावर खेल रहे हैं, ठीक है, कर रहे हैं, तो इसकी जगह पे क्या है, फाइव है, तो माइनस वाले का स्क्वायर कर देंगे और प्लस प्लस निकालना है फोर ए बी, ठीक है, सेम पावर से सेम पावर में ऐसे करेंगे कि स्क्वायर करना है, रूट लगाना है, प्लस फोर ए बी और माइनस फोर ए बी का गेम चलता है। तो यहाँ four A B, A B की जगह पे क्या है, x into one upon x, तो ये तो कैंसिल आउट ही हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस फोर, तो कितना हो गया ट्वेंटी का नाइन, रूट का ट्वेंटी नाइन, ऐसे करेंगे। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो चलते हैं सेम पावर से सेम पावर, कोई भी चीज आ जाए, देखो अगर स्क्वायर भी आता है ना, जैसे मान लो यहाँ स्क्वायर भी दिया है x square minus one upon x square, ठीक है, सेवन, और फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है x square plus one upon x square, ये मतलब सेम पावर से सेम पावर है, ठीक है। तो इसमें क्या कर देंगे, माइनस वाला है प्लस वाला पूछ रहा है, क्या कर देंगे, रूट लगाना है, इसका जो आए उसका स्क्वायर कर देंगे और प्लस, ठीक है, प्लस इसमें four a b, x square into one upon x square cancel, seven seven जा फोर्टी नाइन और फोर यानी कि फिफ्टी थ्री, आंसर क्या आ जाएगा फिफ्टी थ्री।
ऐसे करेंगे बिल्कुल ही। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। आप लोग लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें। लाइक सब्सक्राइब और शेयर फ्रेंड्स कमेंट भी बहुत ज़रूरी है आपका। कमेंट करके भी बताएँ क्लास कैसी है, कैसी रही। चलते हैं। अब अगली क्लास में देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।